कहीं गुम न हो जाए ये एक ऐसी मुहिम है जो स्वरगिय बबिता सक्सेना जी ने शुरू की थी जिसका खास मकसद दोस्तों यही था जो लोस्ट रेसिपीज हैं जो अब इस नए खानपान में गुम सी हो गई हैं उनको फिर से हमारी खानपान की शैली में लाना बबिता जी जो की Let's Give Back Foundation की founder भी थी और उनके देहांत के बाद उनके husband retired colonel अतुल सक्सेना उनके इस मुहिम को बखुबी आगे बढ़ा रहे हैं इस मुहिम को पूरे देश पे चलाया जा रहा है और पूरे भारत में 13 राज्यों में ये contest आयुजित किया जा रहा है इस बार की theme है हमारी विरासत हमारी वियंजन राज्य का फेनाले उदापुर में आयुजित किया जा रहा है जो कि 7 अक्टूबर को उदापुरी प्यॉर वेज रेस्टूरेंट में जो कि होटल डी ग्लांस माली कोलोनी में स्थित है इस प्रतियोगिता को जज करेंगे राजस्थान और भारत के जानेमाना शैफ्स रॉयल राजस्तान शेफ सोसाइटी के प्रेजिडेंट शेफ विमल धर और इस मुहिम की राजस्तान के कॉडिनेटर डॉक्टर शेफ संगीता धर ने बताया कि इस प्रतियोगिता में उदैपुर और बाकी राजस्तान के शेहरों से तकरीबन 35 होम कुक्स हिस्सा ले रहे हैं उदैपुर में होने वाली इस प्रतियोगिता से तीन विनर्स जोने जाएंगे जो दिल ली जाएंगे नैशनल विनर्स को 51,000, 31,000 और 21,000 के नकद पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाएगा नमस्कार मैं शेफ इमल भेर, रॉयल राजस्तान शेफ सोसाइटी की तरफ से आज हम यहाँ पे होटल डी ग्लांस में हैं और हमारी कमेटी के साथ बैठ के जो आज हमने कुछ चीजें पैन डाउन की हैं और हमारे आने वाले एविंट जो हम साथ तरिकों करने वाले हैं उसके लिए हम आपके लिए बहुत सारी चीजें तयार कर रहे हैं उमीद करेंगे कि आप हमारे साथ इस इविंट में शरीक हों और इस एक बहुत ही different concept जो कहीं गुमना हो जाए बबीता सक्सिना जी ने start किया, उसका हिस्सा बने और देखें कि हमारे हिंदुस्तान में जो 13 states के अंदर ये जो event हो रहा है, जो lost recipes of हमारे देश की, जो हमारे इंडिया की जो lost recipes हैं, उस पे काम हो रहा है, बहुत बहुत बहु participants जो रहे हैं, hotel management के students सामने आ रहे हैं, बर्चर के हिस्सा रहे हैं, school के students भी आ रहे हैं, मतलब आप देखें क्या हो रहा है, ये बहुत साही चीज़े बदल रही हैं, तो ये बदलाव आपको देखना है, साथ तारीक को आके उधरपुर में, hotel d glance के अंदर, उधरपुरी restaurant से आज मैं ये चीज़ बयान कर रहा हूँ,